Praise the Lord. अब तक उसने हमें संभाला है और आगे भी संभालेगा। कितने लोग विश्वास करते हैं? Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. मैं बहुत उत्साहित हूं। आज का जो वचन है बहुत, जैसे मैं हर बार कहता हूं, क्योंकि वचन परमेश्वर के जो मुख से निकली हुई वाणी है और वो अद्भुत है। हमारे जीवन में कई बार हम महसूस करते हैं कि हमारी जो आशीषें हैं वो रुक रही हैं, हमारी शांति रुक रही है। हम चर्च आते हैं लेकिन हमारी आशीषें, हमारा सुख, हम महसूस करते हैं कि परमेश्वर हमारे साथ नहीं है, ऐसा लगता है। Praise the Lord. और हम बहुत ही डिस्टर्ब हो जाते हैं कि ऐसा क्यों है। तो बहुत सी वजह हैं कि ऐसा कौन सी वजह है, ऐसा कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से हमारे जीवन में शांति नहीं आती, आशीष नहीं आता है, बरकत नहीं आती है। आज मैं आपको उनमें से एक चीज़ बताऊंगा। हालेलुया। और वो आप बहुतों के जीवन में काम कर रहा है, बहुतों के जीवन में। उसको ध्यान से सुनिएगा आज का वचन। अगर आप आज का वचन ध्यान से सुनेंगे मेरे भाई, रुकी हुई आशीषें आपको मिलेंगी। Praise the Lord, hallelujah. आपका जमीनी रिश्तों के संग ईमानदारी कैसी है? जो रिश्ते परमेश्वर ने आपको दिए हैं जमीनी, चाहे वो आपको पिता के साथ हो, चाहे वो आपकी मां के साथ हो, चाहे वो आपकी पत्नी के साथ हो, चाहे वो आपकी बेटी के साथ हो, आपके बेटे के साथ हो, चाहे वो आपके नौकर के साथ हो, आप उनके संग वफादारी क्या करते हैं? अगर आप उनके संग सही माने में ईमानदारी से रिश्ता नहीं निभा रहे हैं और वफादारी नहीं कर रहे हैं, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, मैं आपको बता रहा हूं, चेतावनी देता हूं कि परमेश्वर का आशीष आपके जीवन में पूरी तरीके से काम नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा। पहला यूहन्ना चार का बीस निकालिए बेटा, पढ़िए। नहीं कर पाएगा अगर हम अपने जमीनी रिश्तों के संग ईमानदार नहीं है। जो हमें दिखता है अगर हम उससे प्रेम नहीं करते हैं, जो मुझे परमेश्वर ने एक पिता के रूप में एक सदस्य दिया है, एक मां के रूप में सदस्य दिया है, अपनी पत्नी के रूप में दिया है, अपने पति के रूप में दिया है, अगर मैं उसके संग वफादार नहीं हूं तो आप परमेश्वर के संग भी वफादार नहीं हो सकते। चाहे आप Bible पढ़ते रहें, चाहे आप दान दशांश देते रहें, कलीसिया आते रहें, लेकिन अगर जमीनी रिश्तों के साथ आपको परमेश्वर ने जमीनी रिश्ता दिया, और वो जमीनी रिश्ता क्यों दिया है? ताकि आपको सुख मिले, ताकि आपको आशीष मिले। तो परमेश्वर जांचता है कि जो रिश्ता मैंने परमेश्वर में दिया है, मान लीजिए हो सकता है आपका बिजनेस है और आपका क्लाइंट है, उसको परमेश्वर ने एक रिश्ते के रूप में आपको दिया है, क्या आप उसके संग ईमानदार हैं? क्या आप उसके संग वफादार हैं? मैं आपको चुनौती दे रहा हूं और सच बोल रहा हूं कि अगर आप उन रिश्तों के संग ईमानदार हैं जो जमीन पर परमेश्वर ने आपको दिया है, मैं चैलेंज करता हूं, अद्भुत आशीष की बारिश आपके जीवन में होगी। अद्भुत। हम अपने ही बंधन अपने आप बना लेते हैं। हम अपने माँ बाप के रिश्ते को, भाई के रिश्ते को, बहन के रिश्ते को बड़ा इजी समझते हैं। अरे पापा तो है ना, ठीक है, वो तो समझ जाएंगे मुझे, मम्मी है ना, समझ जाएगी वो तो। Praise the Lord, hallelujah. लेकिन आप नहीं जानते हैं कि अगर मां के रिश्ते को, पिता के रिश्ते को, बहन के रिश्ते को, पत्नी के रिश्ते को, पति के रिश्ते को अगर आपने अहमियत नहीं दी और आपने उसके दिल को तोड़ा, अगर आपने उसकी वफादारी में कहीं कुछ, अ, कंजूसी की या वफादारी में आपने कुछ गलती की, मैं आपको सच कह रहा हूं, एक चेतावनी दे रहा हूं, आप उस रिश्ते को अपने जीवन में मजबूती नहीं होने देंगे, नहीं होने देंगे। पढ़िए बेटा, पहला यूहन्ना चार का बीस।
यदि कोई कहे मैं परमेश्वर से प्रेम रखता हूँ और अपने भाई से बैर रखे तो वह झूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है प्रेम नहीं रखता तो वह परमेश्वर से भी जिसे उसने नहीं देखा प्रेम नहीं रख सकता।
हम्म, हाँ, आमीन। Praise the Lord. नहीं रख सकते आप, रख ही नहीं सकते। आप अगर कहते हैं कि मैं अपने पिता का मान नहीं करता हूं और परमेश्वर का मान करता है, आप झूठ बोलते हैं। अगर आप ये कहते हैं कि मैं अपनी पत्नी को मान नहीं देता हूं लेकिन पिता परमेश्वर को मान देता हूं, तो आप झूठ बोलते हैं। आपका प्रेम परमेश्वर को स्वीकार्य नहीं है। और जब परमेश्वर को वो रिश्ता स्वीकार्य नहीं है, जब तक परमेश्वर, तो वो आशीषें जो परमेश्वर की ओर से कैसे रिलीज होंगी? Praise the Lord. आप कभी कभी सोचते हैं माँ बाप का दिल दुखाए, कोई बात नहीं, माफी मांग लेंगे, अरे अपने पिता है ना, गलती कर दी, ठीक है। और ये आदत पड़ जाती है। शैतान इस चीज को आदत में डाल देता है। प्रेज द लॉर्ड. आदत हो जाती है, कोई बात नहीं, अपने पापा हैं, मम्मी है।
कभी-कभी पास्टर्स की जो वाइफ हैं वो भी अपने पास्टर्स को इतना इजी समझ लेती हैं कि वो समझती हैं कि ये पास्टर है यार, ये तो कभी गलत करेगा ही नहीं, अगर मैंने कोई गलती कर दी तो ये जो धर्मी इंसान ये चुप हो जाएगा और ये माफ कर देगा। लेकिन आप नहीं जानते हैं, अगर आप एक धर्मी का दिल दुखा रहे हैं, चाहे पास्टर उसकी शिकायत परमेश्वर से ना करे, लेकिन परमेश्वर अपने धर्मी का बदला लेगा। बहुत कलीसियाओं में, बहुत मिनिस्ट्रीज में मैंने देखा है, बेचारा पास्टर बहुत ही नेक होता है, समझदार होता है, समर्पित होता है, और उसके घर वाले उसे छलते हैं, छलते हैं, ये जानते हुए कि यार ये धर्मी है, ये गलत बोलेगा ही नहीं। ओके, गलत है, बहुत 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 गलत है। Praise the Lord. हमें छोटे से छोटे रिश्ते को अहमियत देनी है जो परमेश्वर ने हमको दिया है। Praise the Lord. मत्ती 18 का 10 क्या कहता है कि छोटे से छोटे जो भेड़ को अगर आप हताहत करेंगे, अगर आप दुख पहुंचाएंगे, तो उसके स्वर्गदूत जो हैं वो परमेश्वर के सामने उसका मुंह ताकते हैं। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। मैं आपको क्यों बता रहा हूं ये? क्योंकि मैं चाहता हूं कि हम पूरी तरीके से मुकम्मल हों। मैं क्यों बता रहा हूं कि अगर हम में अभी भी कहीं कोई ऐसा है, अगर हम अपने रिश्तों को अहमियत नहीं दे रहे हैं, अगर हम अपने रिश्तों को मान और सम्मान नहीं दे रहे हैं जो जमीनी है, तो आप, आप प्लीज सचेत हो जाइए, सचेत हो जाइए। अभी भी वक्त है। आपका सचेत होना ही आपको परमेश्वर के करीब लेकर आएगा। मैं मान सकता हूं कि आपका पति हो सकता है आपको मारता हो, आपका पति हो सकता है आपको, अ, डराता हो, धमकाता हो, लड़ाई करता हो, मैं मानता हूं ऐसा हो सकता है। लेकिन कई बार, कई बार हम देखते हैं, कई बार पति नहीं होता ऐसा, लेकिन फिर भी हम उसका नाजायज फायदा उठाते हैं। हमारे पास प्रार्थना एक बहुत बड़ा हथियार है। हम किसी के लिए भी, आप नहीं जानते, अगर आप अपने पति के लिए प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर उसे चंगाई देगा, परमेश्वर उसे मान और सम्मान देगा। ये बातें मैं आपको क्यों बता रहा हूं? ताकि हम जमीन पर रहते हुए अपने आप को परिपक्व करें, जमीन पर रहते हुए हम अपने आप को मजबूत करें।
जमीन पर रहते हुए हम में कोई भी ऐसी कमी ना रह जाए जो हमें परमेश्वर से दूर कर दे। मैं आपको बता रहा हूं, शैतान हम में ऐसी कमियां डालने की कोशिश करता है। शैतान हमारे मन में लाता है कि अरे यार तूने अपनी मां का दिल दुखाया है, मां माफ कर देगी यार। अरे तूने अपनी पत्नी का दिल दुखाया है, कोई बात नहीं। अरे तूने अपने पास्टर का दिल दुखाया है, कोई बात नहीं, उनसे सॉरी बोल देना। और ये जो चीजें हैं, ये जो क्रियाएं हैं, ये जो आपकी प्रैक्टिस है, ये बढ़ती जाती है, ये बढ़ती जाती है और आपके अंदर कठोरता आती जाती है। इसलिए मेरे भाई, मेरी बहन, बहुत जरूरी है कि हम जो रिश्ते हमें दिए हैं उसकी कीमत को समझें, चाहे वो कैसा हो। जब आप परमेश्वर में आए, आपकी पत्नी आई, हो सकता है आपकी पत्नी आपको पसंद ना हो, हो सकता है आपका पति आपको पसंद ना हो, लेकिन परमेश्वर सक्षम है उसको बदलने में। किस रूप में? स्वभाव में। प्रेज़ द लॉर्ड। शांति के रूप में सक्षम है परमेश्वर, वो बदल सकता है। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा? हम अपने आप को बदलें। Praise the Lord. एक मां के साथ जो मेरा रिश्ता है वो पूरी तरीके से मजबूत और पूरी तरीके से पवित्र होना चाहिए। एक बहन के संग जो रिश्ता है मेरा वो पूरी तरीके से होना चाहिए। एक बेटी के संग जो मेरा रिश्ता है, जो पत्नी के संग मेरा रिश्ता है, यही नहीं कि हम, हमें बेटा मिला है, हमें बेटी मिली है तो हम उस पर भार डालें, हम अपने आप को थोपें, हम अपने रिश्तों को अपने, हम अपने रिश्तों को थोपते हैं। कभी-कभी आपका रिश्ता जब आपके न-, नजदीक होता है, आपका रिश्ता जब आपके, आपके, आ, आपके लिए होता है, यानी कि आपके साथ होता है और आपके दया पर है, मान लीजिए आपका रिश्ता और आप उसे थोप रहे हैं कि तुम्हें ऐसा जिंदगी जीनी है, तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो करना है, दैट इज रॉन्ग। हमें उसको भी देखना है कि नहीं, मेरी बेटी है वो क्या चाहती है, मेरा बेटा है वो क्या चाहता है, मेरा पति हो क्या चाहता है। सवाल यह है कि जो जमीनी रिश्ता है उसको हम कितनी, कितनी वैल्यू देते हैं। मुझे मेरे पिता के स्वरूप में मेरा बाप मिला है, मुझे मेरी मां मिली है, मुझे मेरी पत्नी मिली है।
इसलिए जब आप इन चीजों को अहमियत देंगे तो ये सारी चीजें आपके जीवन में काम करेंगी। और जब ये काम करेंगे, आप नहीं जानते आपके जो रिश्ते हैं, जब आप अपने रिश्तों को सुख देंगे, जब आप अपने, अपने आप रिश्तों को आनंद देंगे, जब आप अपने रिश्तों को मान और सम्मान देंगे, आप समझिए कि आपके रिश्तों से आपके लिए एक दुआ निकलेगी। Praise the Lord. क्या निकलेगी? एक दुआ निकलेगी। यार धन्यवाद पिता, तूने मुझे इतना अच्छा पति दिया। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तूने मुझे ऐसी पत्नी दी। Praise the Lord. वो दुआ आशीष के रूप में आपके जीवन में आएगी। और कहीं आपने अपनी पत्नी को, अपनी मां को, अपने पिता को कहीं आपने गलत तरीके से टॉर्चर किया, तो वो प्रार्थना तो करेगी, लेकिन कहेगी पिता क्या है, तूने कैसा मुझे बेटा दिया है, तूने कैसा मेरा पति दिया है जो मुझे समझता ही नहीं है। और आपके अंदर से क्या निकलेगा? आह निकलेगी। जब आपके अंदर से एक आह निकलेगी तो वो परमेश्वर तक जाएगी, और जब वो आह परमेश्वर तक जाएगी तो परमेश्वर की आशीषें आपके जीवन में रुक जाएंगी, रुक जाएंगी। इस चीज को अहमियत दीजिए, इस चीज को अहमियत दीजिए। जिस तरीके से हम पिता के विरुद्ध कोई काम नहीं कर सकते, उसी तरीके से हम अपने पिता के, जो जमीनी पिता, जमीनी माँ, जमीनी रिश्तों के विरुद्ध भी हमें कोई काम नहीं करना है। वो मेरी पत्नी है तो मैं कुछ भी कर सकता हूं, नहीं। वो मेरा पति है तो मैं कुछ भी बोल सकता हूं, नहीं, गलत है। बहुत जरूरी है कि हम इन छोटी सी छोटी बातों में जब वफादार होते हैं, जब ईमानदार होते हैं, तब परमेश्वर की आशीषें हमारे जीवन में निरंतर बहती हैं, निरंतर बहती हैं, रुकती नहीं है। Praise the Lord. उत्पत्ति बारह का तीन निकालिए, जहां पर इब्राहिम को तीन आशीषें दी थी, वरदान दिए थे, प्रतिज्ञाएं दी थी। उसमें से एक देखिए यहां पर किस तरीके से वो वरदान, वो प्रतिज्ञा इस रिश्तों में अगर आप देखेंगे तो काम करती है। बोलिए बेटा।
जो तुझे आशीर्वाद दे उन्हें मैं आशीष दूंगा, और जो तुझे कोसे उसे मैं शाप दूंगा।
हम्म, आ, एक बार दोबारा बोलिए।
जो तुझे आशीर्वाद दे उन्हें मैं आशीष दूंगा, और जो तुझे कोसे उसे मैं शाप दूंगा।
कब आपको आपकी पत्नी आशीष देगी? कब आपका पिता आपको आशीष देगा? लिखा हुआ है ना कि जो तुझे आशीष देंगे उन्हें मैं आशीष दूंगा, जो तुझे श्राप देंगे उन्हें मैं श्राप दूंगा। कब आपकी पत्नी, कब आपके रिश्तेदार आपको आशीष देंगे? जब वो आपके प्यार को महसूस करेंगे, जब आपके समर्पण को महसूस करेंगे, जब वो महसूस करेंगे कि नहीं, धन्यवाद, ऐसा पिता हमको मिला है, ऐसा भाई हमको मिला है, ऐसा पति हमको मिला है, ऐसा पासवान हमको मिला है। ये चीजें एक तरफा नहीं होती हैं। आप इन चीज की वैल्यू को समझिए। अगर आपका पति आपका दिल दुखा रहा है, मेरे भाई उसके लिए प्रार्थना करिए, न्याय परमेश्वर करेगा, न्याय परमेश्वर करेगा। क्योंकि हमारा धीरजवंत होना <coughs> हालेलुया हमें खरा बनाता है। जब हम धीरजवंत होते हैं तो हमारा खरापन निकलता है, और खरेपन से क्या होता है? हालेलुया, विश्वास उत्पन्न होता है। याकूब की पत्री निकालिए, याकूब की पत्री, हालेलुया, इसमें परीक्षाओं के बारे में लिखा हुआ है। हालेलुया, याकूब की पत्री एक का पढ़ो बेटा, हाँ दूसरा, एक का दूसरा।
हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में पड़ो तो इसको पूरे आनंद की बात समझो, ये जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है।
हम्म एक मिनट। हे मेरे भाइयों, जब तुम विभिन्न परीक्षाओं में पढ़ो, हालेलुया, तो इसे बड़े आनंद की बात समझो। क्यों? क्यों याकूब यहां पर कहता है परीक्षाओं में पढ़ना आनंद की बात है? क्योंकि वो जो आनंद है वो हमारे, वो जानते हुए कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होगा, पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो, तुम पूर्ण तथा सिद्ध हो जाओ, और जिससे कि तुम में किसी बात की कमी न रह जाए। Praise the Lord. परमेश्वर चाहता है आप में कोई कमी न रह जाए। हेलो, कोई भी कमी आप में ना हो। इसका मतलब है कि आपको धरती पर वो जीवन जीना है, आपको ऐसे वो मसीह बनकर जीना है जो आपको कोई, कोई कमी आप में ना रह जाए। हेलो, और ये छोटी छोटी बातें हैं भाई साहब। इंसान कहता है मैं वचनों पर कैसे चलूं, इंसान कहता है मैं झूठ कैसे बोलूं, मैं, मैं झूठ नहीं बोलता हूं, मैं सच कैसे बोलूं, मैं धोखा नहीं देता हूं। ये आप लोग इस चीजों को बहुत इंपॉर्टेंस दे, बहुत बड़ा समझते हैं। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप इन छोटी छोटी बातों को महत्व देना शुरू करें, अगर आप इन छोटी से छोटे रिश्तों को महत्व देना शुरू करें, आपके घर में परमेश्वर का आशीष बहेगा।
मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं, आपके घरों में परमेश्वर का आशीष बहेगा। ये छोटी चीजें हैं, इसको आप अहमियत नहीं देते, लेकिन Bible कहती है कि हमें इसमें इसको अहमियत देनी है ताकि हम सिद्धता की ओर बढ़ें। बड़े काम करके ही आप बड़ा 40 दिन की उपवास रख रहे हैं, 70 दिन का उपवास कर रहे हैं, पानी पे उपवास कर रहे हैं, प्रेज द लॉर्ड, दो दो तीन तीन घंटे प्रार्थना कर रहे हैं, और आप अगर जमीनी रिश्तों के साथ ही वफादार नहीं है, कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है आपकी, आपके उपवास, चाहे 70 दिन रखें चाहे कैसे भी रखें। प्रेज द लॉर्ड, कोई फायदा नहीं है। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है? वो सिद्धता। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है? परमेश्वर के करीब रहना। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है? हम उपवास का बहाना लेकर धर्मी बनते हैं। हम पानी से, पानी पे उपवास रखेंगे, हम समझते हैं हम बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, वेरी गुड, अच्छी चीज है। लेकिन अगर उसके साथ साथ ये नहीं होता है कि आप अपने जमीनी रिश्तों की वैल्यू नहीं करते हैं, अगर आप अपने जमीनी रिश्तों को सताते हैं, तो मेरे भाई मेरी बहन, आपके उपवास की कोई वैल्यू नहीं है। नहीं पहुंचता है वो उपवास परमेश्वर तक। <coughs> आमीन। इसलिए बहुत जरूरी है। देखिए, इसीलिए पहला पतरस 3 का 2 और 3 हम पढ़ेंगे, उसमें स्पष्ट बताया है पतरस ने कि एक पति अगर अविश्वासी है और उसकी पत्नी विश्वासी है तो उसे कैसे जीवन जीना है। पढ़िए बेटा।
तो भी तुम्हारे भय सहित पवित्र चाल चलन को देखकर बिना वचन के अपनी अपनी पत्नी के चाल चलन के द्वारा खींच जाए।
आमीन। इसलिए कि यदि दू-, दूसरा लाओ, इसलिए कि यदि इनमें से कोई ऐसे हों जो वचन को ना मानते हों, तो भी तुम्हारे भय सहित पवित्र चाल चलन को देखकर बिना वचन के अपनी अपनी पत्नी के चाल चलन के द्वारा खिंच जाएं। आप समझे नहीं? भय सहित पवित्र चाल चलन, परमेश्वर का भय, परमेश्वर का भय।
मेरे पिता को क्या चाहिए, मेरे परमेश्वर को क्या चाहिए। उससे पहले जरूरी है कि मेरे जमीनी पिता को क्या चाहिए, मेरी जमीनी मां को क्या चाहिए, मेरे जमीनी रिश्ते को क्या चाहिए। भय सहित जिंदगी बिताना। जब हम भय सहित पवित्र चाल चलन को देखकर वचन के अपनी अपनी पत्नी के चाल चलन के द्वारा खिंच जाएं, वो स्वभाव। तीसरा पढ़ो बेटा, तीसरा। हाँ
तुम्हारा श्रृंगार दिखावटी न हो, अर्थात बाल गूंथना और सोने के गहने या भांति भांति के कपड़े पहनना, वरन तुम्हारा छिपा हुआ और गुप्त मनुष्यत्व नम्रता और मन की दीनता की अविनाशी सजावट से सुसज्जित रहे।
हाँ हाँ, आमीन। यानी कि तुम्हारा दिखावटी रूप ना हो। परमेश्वर दिखावटी रूप नहीं चाहता, परमेश्वर आपके मन को देखना चाहता है। आपको याद है रूत की कहानी? रूत एक का सोलह अगर निकालेंगे तो रूत वो थी मोआब जाति की लड़की थी, अशुद्ध लड़की थी, जिसको परमेश्वर ने चुना। और न्योमी जिसके, जिसके बच्चों से, जिसके बच्चे से रूत की शादी हुई थी। लेकिन क्या किया उसने? उसने जब न्योमी को स्वीकार किया एज ए सास के रूप में, एक मां के रूप में, उसे छोड़ दिया सब कुछ। बहुत अच्छे खानदान से थी, मोआब में बहुत अच्छा खानदान था उसका। उसने कहा कि नहीं, आज से रूत one six, one sixteen, Ruth one sixteen, आप रूत को पढ़िए, रूत को समझने की कोशिश करिए। उसने एक वचन कहा, रूत बोली तुम मुझसे ये विनती ना कर कि मुझ पर मुझे त्याग या छोड़कर चली जाए, क्योंकि जिधर तू जाए उधर मैं भी जाऊंगी, जहां तू टिके वहां मैं भी टिकूंगी, तेरे लोग मेरे लोग होंगे और तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा। उसने सिर्फ कहा ही नहीं। अगर रूत को देखें तो जो बैतलहम में आई मोआब से, हालेलुया, जब बैतलहम में आई कुछ भी नहीं था उसके पास, उसकी सास के पास, लेकिन उसने जो रिश्ता बनाया था न्योमी के साथ, उस रिश्ते के संग वफादारी की। रोज सुबह उठ जाती थी, उसे नहीं पता था कि वो बोआज के खेत में जा रही है। शुरू शुरू में जाती थी और वो जो दाना होता था उसको चुनती थी, जो दाने गिर जाते हैं, प्रेज़ द लॉर्ड, और लाकर अपने सास को देती थी, अपने आप नहीं खाती थी पहले।
रूत ने उस रिश्ते की कीमत को समझा कि नहीं, मैं अब अपनी पत्नी, मैं अभी अपनी अपनी सास का बेटा भी हूं, बेटी भी हूं। उसने सिर्फ कहा ही नहीं कि तेरे लोग मेरे लोग होंगे, तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा, नहीं, उससे बताया, उससे बताया। वो भी एक खूबसूरत थी, जवान थी, उसकी क्या गलती थी कि न्योमी का जो बेटा है उसका पति मर गया। न्योमी ने तो कहा था तो जा शादी कर ले, आजाद है। उसने कहा नहीं। उसने उस रिश्ते को समझा, उस रिश्ते की कीमत को समझा उसने, उस रूत ने। और वो जो लिस्सा थी, वो जो बुन के लाती थी शाम को अपनी सास न्योमी को देती थी। अगर आप आइंदा आगे आगे पढ़ेंगे, दूसरे तीसरे अध्याय में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से परमेश्वर उसके साथ काम करता था, किस तरीके से परमेश्वर उसके साथ था, किस तरह परमेश्वर लोगों के मन में उसके लिए अनुग्रह डालता था, किस तरह परमेश्वर उसके लिए लोगों के मन में दया डालता था। आहिस्ता आहिस्ता उसकी कमजोरियां, उसकी गरीबियां दूर होती गईं, आहिस्ता आहिस्ता वो मजबूत होते गए, आहिस्ता आहिस्ता परमेश्वर उसे बताता रहा। और एक दिन ऐसा हुआ कि जिस खेत में वो दाने बिनती थी, वहां का मालिक, वहां की मालकिन हो गई वो, और वो यीशु मसीह के वंश में आ गई। पता है आपको कैसे आई? क्योंकि उसने उस रिश्ते की कीमत को समझा। जो परमेश्वर ने मुझे रिश्ता दिया है, चाहे वो जमीनी हो, मुझे उस रिश्ते को अपना बनाकर चलना है। उस रिश्ते के अनुसार, उस रिश्ते को मुझे पूरी वफादारी के संग निभाना है। और जो जो न्योमी बोलती रही, प्रेज़ द लॉर्ड, कितना सही कैरेक्टर, एक पवित्र कैरेक्टर। मोआब अशुद्ध जाति थी, वहां से परमेश्वर ने उसको चुना और रूत यीशु मसीह के वंशावली में आ गई। Praise the Lord. Rahab Solomon से बोआस पैदा हुआ, बोआस और रूत से ओबेद पैदा हुआ, ओबेद से ईशे पैदा हुआ, और ईशे से उसकी वंशावली में कौन आए? ईशे से दाऊद, और दाऊद के वंशावली में कौन था? यीशु मसीह। मैं आपको सच कह रहा हूं, चुनौती दे रहा हूं, आप अपने जमीनी रिश्तों की अहमियत को समझिए। हो सकता है आपके पति के पास काम ना हो, हो सकता है आपकी पत्नी ठीक ना हो, लेकिन जो परमेश्वर ने आपको जमीनी रिश्ते दिए हैं उसकी वैल्यू को समझिए, नकारिए नहीं। ये प्रार्थना नहीं करिए कि नहीं परमेश्वर अभी, अ, अभी दूसरी बीवी मिल जाए तो अच्छा है, अब तो मैं तुझे मिल गया, तू आ गया मेरे। नो बेटा, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। इसलिए विश्वास करिए, ये बहुत ही एक आपको लगता होगा ये जो टॉपिक है बहुत ही मामूली है, साधारण सा है, लेकिन मैं आपको सच कह रहा हूं ये जो टॉपिक है ये आपके जीवन को बदल देगा। अगर आप इस तरीके से उस प्रैक्टिस में रहेंगे, उस प्रयोग में रहेंगे कि हम अपने जमीनी रिश्तों को परमेश्वर के अनुसार उसकी कीमत को समझें, उसकी अहमियत को समझें, उससे प्यार करें, उसे मान करें, मैं आपको सच कह रहा हूं आपके जीवन में शांति बनी रहेगी, परमेश्वर का आशीष आपके जीवन में होगा। और यही छोटी-छोटी चीजें जब हम नहीं करते हैं तो अपने आप बंधन आ जाते हैं। घर में कलह होता है, घर में अशांति होती है, नशे की दुष्टात्मा आती है, झगड़े की दुष्टात्मा आती है, धोखे की दुष्टात्मा आती है, और हम शांति से अपनी जिंदगी को नहीं बिता पाते, नहीं बिता पाते, क्योंकि हमने अपने आप उन रिश्तों की अहमियत को नहीं समझा और अपनी शांति खो दी। हमारे हाथ में, आपके हाथ में आपकी शांति, आपके हाथ में आपका आशीष। हालेलुया। एक छोटा सा एग्जांपल दूंगा, उसके बाद बंद करूंगा। रिबेका और इसहाक, जिसके दो बच्चे थे, याकूब और एसाव। आप सब जानते हैं इस कहानी को। लेकिन उस आशीष को पाने के लिए जो इसहाक एसाव को देना चाहता था, रिबका ने झूठ बोला और याकूब को एसाव के कपड़े पहनाए। अब सोचिए, उसने उस संबंध में धोखा, धोखे का बीज बोया। रिबका ने, रिबका ने धोखे का बीज बोया और क्या हुआ? याकूब का नाम चेंज हुआ, लेकिन याकूब 20 साल तक लाबान के पास पड़ा रहा अपनी शादी के लिए, यहां तक कि वो अपने मां-बाप की मृत्यु को भी नहीं देख पाया, ना उनकी सेवा कर पाया।
क्योंकि वो धोखा लेके चला था। और आप देखिए, जब तक वो एसाव से मिला नहीं, उसके अंदर एक डर था, क्योंकि मैंने धोखा दिया है, मेरा भाई जिसको मैंने धोखा दिया है वो भी मुझे धोखा दे सकता है, वो भी मुझे मार सकता है। क्यों? क्योंकि आपने किया था। जिस बीज को आप बोएँगे मेरे भाई मेरी बहन, आप वही काटेंगे। धोखा ना खाओ। गलातियों छह का सात, धोखा ना खाओ, जैसा बोगे वैसा ही काटोगे। याद रखिएगा, हम इस चीज को समझते हैं कि प्रभु के राज्य में, हम प्रभु के राज्य में वचन पढ़ेंगे, ईमानदार रहेंगे तो परमेश्वर हमें आशीष देगा, बिल्कुल देगा। लेकिन अगर आप अपने रिश्ते को जो जमीनी है उसको ईमानदारी के संग नहीं निभाएँगे और उसकी आप इज्जत मान और सम्मान नहीं करेंगे, तो जैसा बोएँगे वैसा काटेंगे। धोखा ना खाओ, परमेश्वर ठट्टों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि मनुष्य जो कुछ बोता है वही काटेगा, वही काटेगा। याद रखिएगा, जो बोगे, आप पर कोई विश्वास कर रहा है और आप उस विश्वास को तोड़ रहे हैं, कोई बात नहीं, जो बोगे वही काटोगे। याद कर लीजिएगा। आप किसी मसीह का दिल दुखाते हैं, वो आप पर ईमानदारी से भरोसा करता है और आप ईमान और आप उसके भरोसे को तोड़ते हैं, उसकी, उसके भरोसे का फायदा उठाते हैं, कोई बात नहीं, जैसा बोगे वैसा ही काटोगे। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो दो महीने के बाद, तीन महीने के बाद, एक साल के बाद, दो साल के बाद, कोई नहीं बचा है, कोई नहीं बचा है, कोई नहीं बचा है। आप समझते कि नहीं हमें कोई नहीं देख रहा है, परमेश्वर देख रहा है। इसलिए ये जो साधारण सा एक वचन मैंने आपको दिया है कि हम जो देखते हैं अगर हम उस पर विश्वास नहीं करते तो जो जिसे हम नहीं देखते उस पर कैसे विश्वास करेंगे? हम जिसे देख रहे हैं अगर हम उससे प्यार नहीं करते तो जिसे हम नहीं देखते हैं उससे प्यार कैसे करेंगे? असंभव नहीं करेंगे आप। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. आज ये छोटा सा वचन मैंने आपको दिया है, मैं विश्वास करता हूं आपको अच्छा लगा होगा। Hallelujah, praise the Lord.